तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे YouTube channel Samrat academy में। तो दोस्तों मेरा नाम है आकाश और मेरे प्यारे विद्यार्थियों आज लेक्चर पाँचवा मैथ का हम लोग चैप्टर दूसरा पढ़ रहे हैं, संबंध एवं फलन। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्रश्नावली 2.3 के परिचय और उदाहरण के बारे में, ठीक है, इसके पूरे इंट्रोडक्शन के बारे में और जितने भी उदाहरण थे सारे उदाहरण इस वीडियो में डिस्कस होगा प्रश्नावली 2.3 का। तो मेरे प्यारे विद्यार्थी वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, कंप्लीट आप लोगों को ये चीज़ पढ़ाया जाएगा। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं फलन के बारे में। किसके बारे में? फलन। फलन मतलब होता है फंक्शंस के बारे में। यह अब तक का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक अब स्टार्ट हो गया है, ठीक है। इस रिलेशन अब यहाँ से ट्वेल्थ में भी रखेगा, बीएससी में भी रखेगा, ठीक है। तो ये संबंध जो टॉपिक है बहुत अच्छे तरीके से आपको समझ में आना चाहिए, ठीक है। तो चलिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों आज के टॉपिक स्टार्ट करते हैं कि फलन क्या होता है और बहुत सारी ज़रूर इसके हैं, नियम हैं, उदाहरण हैं, सारे चीज़ करने वाले हैं। तो वीडियो को शेयर नहीं किए हैं तो शेयर कर दिए ताकि आपके फ्रेंड्स भी इस टॉपिक को पढ़ पाएँ और अच्छे तरीके से प्रिपेयरिंग कर पाएँ। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पे एक प्यारा सा हेडिंग डाला गया है फलन। अभी सब कुछ क्लियर हो जाएगा, बहुत अच्छे तरीके से मैं एक्सप्लेन करके बताने वाला हूँ। एक प्यारा सा हेडिंग डाला गया है फलन और लिखा गया है कि एक समुच्चय, एक समुच्चय ए से समुच्चय बी का संबंध, कोई समुच्चय ए का कोई समुच्चय बी से संबंध एफ एक फलन कहलाता है। यदि समुच्चय ए के प्रत्येक अवयव का समुच्चय बी में एक और केवल एक और केवल एक प्रतिबिंब होता है, आपका फलन कहलाता है। समझ रहे हैं क्या कह रहा है? कह रहा है कि एक समुच्चय ए से समुच्चय बी का संबंध एफ है। इसका कहने का मतलब ये चीज़, अभी परिभाषा सब सब कुछ क्लियर नहीं हुआ होगा, मैं अभी अब क्लियर कर देता हूँ, बात को समझिए। इसका कहने का मतलब है, देखिए यहाँ पे फिगर द्वारा समझाऊंगा ना तो सब कुछ क्लियर हो जाएगा। चलिए फिगर बना लेते हैं। यहाँ पे दो समुच्चय मैंने बना लिया। कह रहा है एक समुच्चय ए से समुच्चय बी का संबंध, ये समुच्चय आपका ए हो गया और ये समुच्चय आपका बी हो गया। यह समुच्चय ए इस समुच्चय बी से संबंध स्थापित कर रहा है, वो भी स्मॉल एफ एक फलन कहलाता है। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों जब ए समुच्चय किसी दूसरे समुच्चय से यहाँ फलन दर्शाए, एफ फलन दर्शाता है इस तरह, मतलब पहले हम लोग पढ़े थे कि इन दोनों के बीच आर संबंध है, ठीक है, लेकिन अगर यहाँ पे एफ लिख देंगे तो हमको मालूम चल जाएगा कि इन दोनों के बीच फलन है, ठीक है, इन दोनों के बीच क्या फलन है। अभी क्लियर होगा, जस्ट अभी एग्जाम्पल लेता हूँ। जैसे कहने का मतलब इसका एक है कि जैसे ए के अवयव में ले लेता हूँ, ए के अवयव में ले लेता हूँ ए बी सी डी और ई, ठीक है, और इधर अवयव ले लेता हूँ आपका एक दो तीन, चार, पाँच। अब समझिए क्या कह रहा है। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, जैसे ए का संबंध मैं ले लेता हूँ दो से, इसी तरह बी का संबंध मैं ले लेता हूँ किससे, तीन से, इसी प्रकार सी का संबंध मैं ले लेता हूँ चार से, और डी का संबंध भी मैं ले लेता हूँ किससे, चार से ही ले लेता हूँ, ठीक है, और ई का संबंध मैं ले लेता हूँ पाँच से। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों ध्यान से देखिए कि यह एक दूसरे के क्या है, फलन है। फलन का मतलब कि देखिए क्या कर रहा है कि एक समुच्चय ए से समुच्चय बी का संबंध स्मॉल एफ एक फलन कहलाता है। यदि समुच्चय ए के प्रत्येक अवयव का समुच्चय बी में एक और केवल एक प्रतिबिंब होना चाहिए। मतलब कि जो समुच्चय ए के जितने भी अवयव हैं, समुच्चय ए के प्रत्येक अवयव का प्रतिबिंब समुच्चय बी में होना चाहिए। मतलब समुच्चय ए में जितने अवयव हैं वो एक भी छूटना नहीं चाहिए। मतलब कि प्रत्येक अवयव का एक न एक क्या होना चाहिए, प्रतिबिंब होना चाहिए। जैसे ए का दो प्रतिबिंब है, बी का तीन प्रतिबिंब है, सी का चार प्रतिबिंब है और डी का भी चार प्रतिबिंब है और ई का पाँच प्रतिबिंब है। मतलब ए के प्रत्येक अवयव का कोई ना कोई प्रतिबिंब है, तो आपका क्या कहलाएगा, वो फलन कहलाएगा। क्या कहलाएगा, फलन कहलाएगा। समझ में आया? जैसे मैं आप एग्जाम्पल समझाने के लिए यहाँ पे मान लेता हूँ कि जो ए के जितने भी अवयव हैं इसको मान लेता हूँ माँ, ठीक है, माँ और बच्चे में संबंध दर्शा देता हूँ। अच्छा बच्चा मान लेता हूँ, चलिए देखिए कंसेप्ट क्लियर कर देता हूँ ताकि क्लियर हो जाए। इसको मैं बच्चा मान लेता हूँ, क्या है, बच्चा, और इन इनके अवयव बी के जितने हैं सेट के, इनको मैं मान लेता हूँ माँ, ठीक है। कहने का मतलब फलन को समझिए, फलन है क्या। देखिए फलन क्या होता है ना कि दो समुच्चय के बीच या एफ दर्शाने को हम लोग क्या कहते हैं, फलन कहते हैं। अब फलन कब होगा, जब समुच्चय ए के जितने अवयव हैं इन सभी अवयव का कोई ना कोई समुच्चय बी में प्रतिबिंब होगा। जैसे ए का दो प्रतिबिंब, बी का तीन प्रतिबिंब, सी का चार प्रतिबिंब, डी का चार प्रतिबिंब और ई का पाँच प्रतिबिंब, ठीक है। तो देखिए ए के जितने अवयव थे उनको मैंने बच्चा मान लिया और बी के जितने अवयव हैं उनको मैंने माँ मान लिया। अब देखिए समझिए, प्रत्येक बच्चे की कोई ना कोई माँ होती है। जैसे ए की माँ दो हो गया, बी का माँ तीन हो गया, सी का माँ चार हो गया और डी का माँ चार हो गया, ई का माँ पाँच हो गया, ठीक है। तो प्रत्येक बच्चे का कोई ना कोई एक माँ होगी, ठीक है। तो वो आपका क्या कहलाएगा, समुच्चय कहलाएगा, अगर प्रत्येक बच्चे की कोई कोई ना कोई माँ है, ठीक है। क्या कहलाएगा, यह फंक्शन कहलाएगा, एक फलन कहलाएगा। यहाँ तक क्लियर हुआ फलन किसे कहते हैं। हम्म, अगर एक एग्जाम्पल और लेता हूँ ताकि आपको पूरा डाउट क्लियर हो सके, सारी चीज़ें अभी ध्यान से पढ़िएगा, घबराने वाली कोई बात नहीं। टॉपिक थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है लेकिन क्लियर हो जाएगा। अभी संबंध में बता दूंगा आप लोगों को संबंध किसे कहते हैं। देखिए यहाँ पे दो समुच्चय लेता हूँ मैं, इसको मैं ले लेता हूँ ए और इसको मान लेता हूँ बी। इन दोनों के बीच हमें फलन संबंध स्थापित करना है, ठीक है। ये हो गया आपका ए, इसको मान लिया बी, ये हो गया सी और डी, ई, इसमें पांच अवयव हैं। और इधर भी आपका एक दो तीन चार, कितने अवयव हैं? पांच अवयव, ठीक है। अब इनके बीच संबंध स्थापित करता हूँ। ए का संबंध मान लीजिए एक से है, फिर उसी ए का संबंध किससे है? बी से है, और दो से है। फिर मैं मान लेता हूँ बी का संबंध तीसरे से है और सी का संबंध इस चौथे से है और डी का संबंध इस पाँचवें से है, ठीक है, और ई का संबंध इस पाँचवें से ही है, ठीक है। अब बात को समझिए ध्यान से। अब आपको बताना है कि यह फलन होगा कि नहीं। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, यह फलन नहीं होगा। अब आप कहेंगे कि ऐसा क्यों कह रहे हैं कि फलन नहीं है, यहाँ पे सबके अवयव के कोई ना कोई प्रतिबिंब है। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, इसमें एक चीज़ लिखा था कि ए के प्रत्येक अवयव का समुच्चय बी में एक और केवल एक प्रतिबिंब होता है। मतलब समुच्चय ए के जितने अवयव होंगे उन अवयवों का केवल एक ही प्रतिबिंब होना चाहिए। जैसे यहाँ पे ए देखिए, ए का दो प्रतिबिंब हो रहा है, ए का एक भी हो रहा है और एक का दो भी हो रहा है। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, यह फलन नहीं होगा, क्योंकि एक बच्चे की दो माँ होगी कभी? आप बताइए, देखिए ट्रिक अच्छा है, एक बच्चे की कभी दो माँ हो सकती है? नहीं। यहाँ पे दो बच्चे की एक माँ हो सकती है, जैसे सी का भी डी हुआ, सी मतलब सी का भी चार हुआ और डी का भी चार हुआ, मतलब दो बच्चे की एक माँ हो सकती है कि नहीं? बिल्कुल हो सकती है, लेकिन एक बच्चे की कभी दो माँ हो सकती है? नहीं। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, बस इतना ही कंसेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा कि अगर समुच्चय ए के प्रत्येक अवयव हैं, अगर एक अवयव का दो प्रतिबिंब बनना है तो समझिए कि वो फलन नहीं होगा। जैसे देखिए ए जो है, ए के कितने प्रतिबिंब बनना है? दो, एक तो एक बनना है, एक तो दो बनना है। तो यहाँ पे कितने प्रतिबिंब बनना है? दो प्रतिबिंब बनना है। तो दो प्रतिबिंब बन रहे हैं तो क्या कभी फलन हो पाएगा? कभी नहीं फलन होगा। एक अवयव के एक ही प्रतिबिंब बनने चाहिए बस, तो ये आपका फलन नहीं होगा। अब फलन को और अच्छे तरीके से हमें डिस्कस करना है, तो चलिए कुछ एग्जांपल, पाँच छः एग्जांपल और मैं इस तरह ग्राफ बना देता हूँ ताकि उसको चेक करके आप अच्छे तरीके से जान पाएँ कि हाँ फलन कौन है, फलन कौन नहीं है। चलिए एक एक फिगर में बनाऊंगा और आपको बताते चलना है, ठीक है, तब जाके कंसेप्ट क्लियर होगा अच्छे तरीके से, क्योंकि यह टॉपिक बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए हमारे साथ तैयार हो जाइए इस टॉपिक को अच्छे तरीके से समझने के लिए। पाँच छः एग्जाम्पल बताऊंगा ना, सब कुछ क्लियर हो जाएगा। जैसे आपका ए हो गया, ए आपका बी हो गया, ठीक है, ए और बी इसके अवयव मैं ले लेता हूँ, इसमें ए या बी या सी और यहाँ मैंने डी ले लिया, यहाँ पे एक दो तीन चार ले लिया मैंने, ठीक है। मैंने ए का ए का संबंध दो से दर्शा दिया और बी का संबंध मैंने तीन से दर्शा दिया और सी का संबंध मैंने और चार से दर्शा दिया। अब बताइए कि क्या इन दोनों के बीच फलन है, क्या इन दोनों के बीच फंक्शन है, फलन है? बताइए आप देख के इस फिगर को, तो आप कहेंगे कि नहीं, इन दोनों के बीच फलन नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि मैंने बताया था कि ए के प्रत्येक अवयव का कोई ना कोई प्रतिबिंब होना चाहिए। तो ए का तो दो मिल रहा है, बी का भी तीन मिल रहा है, सी का भी चार मिल रहा है, लेकिन बच गया आपका डी। इसका भी तो कोई ना कोई इमेज होना चाहिए, लेकिन बच गया तो बच गया तो यह फलन नहीं है। क्या नहीं है? फलन नहीं है। फलन नहीं है तो मतलब इन दोनों के बीच एफ रिलेशन नहीं होगा, क्या होगा? आर रिलेशन होगा, मतलब इन दोनों के बीच कुछ ना कुछ संबंध है, लेकिन फलन नहीं है। फलन का होता जब इस डी का भी कोई ना कोई इमेज होता है इसमें, ठीक है, डी का भी कोई ना कोई प्रतिबिंब होता। तो मैं प्यारे विद्यार्थी कंसेप्ट क्लियर हुआ कि नहीं? धीरे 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 सब क्लियर हो जाएगा। एक एग्जाम्पल और लेते हैं दूसरा, उससे क्लियर भी करते हैं ताकि अच्छे तरीके से हमें जो फलन है वो याद आ जा सके, क्योंकि फलन पे ही सारी चीज़ें टिकी हुई हैं। आगे के क्वेश्चन भी फलन पे ही होंगे। जैसे इसको मैंने ए मान लिया, इसको मैंने बी मान लिया, क्लियर क्लियर है। इसके अवयव में मान लेता हूँ ए बी सी और डी मान लिया मैंने, और यहाँ पे इसके अवयव एक दो तीन और चार मैंने मान लिया। अब ए का संबंध यहाँ पे देखिए, ए का संबंध एक से करा दिया, बी का संबंध भी एक से मैंने करा दिया, ठीक है, और सी का संबंध मैंने किससे, दो से करा दिया, और इसी सी का संबंध में तीन से करा दिया, और डी का संबंध में चार से करा दिया। अब बताइए क्या यह फलन हो सकता है? फलन होगा? आप कहेंगे नहीं सर, ये भी फलन नहीं होगा। तो आप सोचेंगे क्यों नहीं होगा? तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, एक बच्चे की कभी दो माँ हो सकती है। देखिए एक ही बच्चा है, इसकी दो भी माँ होगी, इसकी तीन भी माँ होगी, कभी हो सकता है? कभी नहीं हो सकता है। एक बच्चे की दो माँ कभी नहीं हो सकती। हालांकि देखिए दो बच्चे की एक माँ हो सकती है, क्या दो बच्चे की एक माँ नहीं हो सकती? बिल्कुल हो सकती है, लेकिन एक बच्चे की दो माँ नहीं हो सकती है, ठीक है, इसलिए यह फलन नहीं है, इसलिए फलन नहीं है। धीरे धीरे कंसेप्ट क्लियर हो रहा है ना? हाँ, इसलिए इन दोनों के बीच जो है एफ संबंध नहीं होगा, आर संबंध होगा, ठीक है। तो सब कुछ क्लियर हो जाएगा, बस आराम से चीज़ों को पढ़ते चलेंगे ना तो सब कुछ क्लियर होता चला जाएगा। चलिए तीसरा एग्जाम्पल लेते हैं। एग्जाम्पल करना बहुत जरूरी है, पाँच छः एग्जाम्पल कराऊंगा आप लोगों को पहले इस प्रकार, ताकि फलन आपको पहचानने में कोई दिक्कत ना हो। इसके बाद एग्जाम्पल करेंगे हम लोग, ठीक है। चलिए एक एग्जाम्पल और लेता हूँ। ये हो गया ए, ए हो गया बी, इसके अवयव ले लेता हूँ ए बी सी और डी। इसके अवयव ले लेता हूँ एक दो तीन और चार ले लेता हूँ। इन दोनों के बीच संबंध स्थापित करते हैं। ए का संबंध एक से, इस बी का भी संबंध उसी से कर देते हैं, सी का भी उसे, डी से भी उसी को कर देते हैं। सबका संबंध एक से ही कर दिया। ये बताइए फलन है कि नहीं? आप कहेंगे बिल्कुल यह फलन है। क्या है? बिल्कुल फलन है।
क्योंकि एक दो तीन चार, चारों देखिए, चारों जितने चार अवयव दिए हैं, चारों अवयव के कोई ना कोई एक प्रतिबिंब है। क्या चार बच्चे की एक माँ नहीं हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है। चार बच्चे की एक माँ हो सकती है कि नहीं? बिल्कुल हो सकती है भाई, ये फलन है। और यहाँ एक भी अवयव छूट भी नहीं रहा है, सबका ना कोई ना कोई प्रतिबिंब, जैसे डी का प्रतिबिंब एक है, सी का भी प्रतिबिंब एक है, बी का भी प्रतिबिंब एक है, ए का भी प्रतिबिंब एक है, ठीक है। तो बिल्कुल यह फलन है, क्योंकि चार बच्चे की एक माँ हो सकती है, ये आपका फलन है। क्या है? फलन है मेरे प्यारे विद्यार्थियों। तो तीसरा हो गया ना। अब चौथा एग्जाम्पल समझिए, अलग अलग तरह के डायग्राम रहेंगे, अलग अलग से दिमाग आपको खुल जाएगा कि फलन होता क्या है आखिर में। इसको ए मान लिया, इसको बी, मतलब फलन है तो इन दोनों के बीच कौन सा संबंध होगा? तो फलन है तो इन दोनों के बीच स्मॉल एफ का संबंध होगा, इन दोनों के बीच भाई फलन है, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक? क्लियर हो जाना चाहिए। चलिए यहाँ ले लेते हैं, इसके ए बी सी और डी मान लेते हैं, इसके एक दो तीन चार, और इन दोनों के बीच संबंध स्थापित करते हैं, ठीक है। इस ए का संबंध एक से, इस ए का संबंध दो से मैंने दर्शा दिया, बी का संबंध मैंने सी से दर्शा दिया, सी का संबंध मैंने चार से दर्शा दिया। अब बताइए फलन होगा कि नहीं होगा? तो भाई इसमें तो दो तरीके के फलन नहीं होगा, एक तो पहले आपका डी छूट रहा है, ये तो ऐसे ही फलन नहीं होने देगा, और एक तो आपका एक बच्चे की दो माँ दिखा रहा है, तो ऐसे ही फलन नहीं होगा, तो इसको तुरंत लिख दिया जाएगा कि फलन नहीं है, क्योंकि ये तो स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा है। एक तो आपको एक भी अवयव छूटने नहीं चाहिए, तो एक तो पहले ही एक अवयव छूट गया, और एक तो एक बच्चे की दो माँ नहीं होना चाहिए, तो एक बच्चे की दो माँ हो गई, तो ये फलन नहीं है। क्या है? फलन नहीं है मेरे प्यारे विद्यार्थियों, ठीक है। कोई दिक्कत? मतलब इन दोनों के बीच जो संबंध होगा वो आर स्थापित होगा, मतलब कुछ ना कुछ संबंध है लेकिन फलन वाला संबंध नहीं है। एफ यहाँ का होता है जब फलन होता है, ठीक है। इसी प्रकार आइए आगे पांचवा देखिए, कंसेप्ट को क्लियर कीजिए। कंसेप्ट को एक बार जीवन में कंसेप्ट क्लियर हो गया ना, इसके बाद कोई वीडियो देखने की जरूरत नहीं है। आपका ए है और ये आपका बी है, ठीक है। अवयव ले लेता हूँ इसके ए बी सी डी, यहाँ ले लिया एक दो तीन चार, इसका संबंध इससे, इसका संबंध इससे, इसका संबंध इससे, इसका संबंध इससे। अब बताइए फलन है कि नहीं? तो भाई आप देखते ही कह देंगे कि फलन है। क्या कह देंगे? फलन है, क्योंकि प्रत्येक अवयव के कोई ना कोई एक इमेज है। ए का इमेज एक, बी का इमेज दो, सी का इमेज तीन और डी का इमेज चार है। प्रत्येक अवयव के कोई ना कोई एक फलन है यहाँ पे, मतलब इमेज है। देख लीजिए, कोई दिक्कत है तो पूरा साफ सुथरा दिख जा रहा है, इसमें कुछ समझने वाली बात थोड़ी क्या है। ए का इमेज एक, बी का इमेज दो, सी का इमेज तीन, डी का इमेज चार, तो ये फलन है। फलन एक मतलब इन दोनों के बीच एफ संबंध होगा। अब लास्ट बता देते हैं, इसके बाद जस्ट कंसेप्ट की तरफ बढ़ेंगे और एग्जाम्पल भी देखने वाले हैं हम लोग, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे लास्ट एक और ले लेते हैं मेरे प्यारे विद्यार्थियों, प्लीज़ इसको कमेंट करके बताइएगा, सारी चीज़ें क्लियर हो जाए, क्योंकि आपके लिए ही सारी चीज़ें हैं, क्लियर हो जाएंगी ना तो लाइफ में बहुत काम में आएंगी सारी चीज़ें। ये हो गया आपका ए बी सी और डी, और हो गया आपका एक दो तीन चार। चलिए बताइएगा, ए का संबंध मैंने ऐसे दर्शा दिया, बी का संबंध भी मैंने एक से ही दर्शा दिया, और सी का संबंध मैंने दो से दर्शा दिया। अब बताइए फलन होगा कि नहीं, बताइए। तो ये फलन होगा? कभी नहीं हो पाएगा, ये तो डी छूट गया है, कहो डी का भी तो होना चाहिए ना कोई कोई प्रतिबिंब, ठीक है। देखिए एक यहाँ पे दो बच्चे की एक माँ होगी, बिल्कुल सही है, लेकिन ये वाला छूट जा रहा है, ये कंडीशन फॉलो नहीं हो रहा है, इसलिए फलन नहीं है, फलन नहीं है। तो फलन नहीं है तो इन दोनों के बीच क्या, ये ए है और ये बी है, तो इन दोनों के बीच आर संबंध स्थापित होगा। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, अब तो हमको नहीं लगता है कि कभी जीवन में आप फलन में फंसेंगे कि फलन किसे कहते हैं। हमको तो कतई नहीं लग रहा है कि आप कभी फंसेंगे कि फलन होगा कि नहीं। अब जी देखिए कौन कौन फलन था, एक आपका यह था फलन, और कोई फलन था, एक यह था फलन, मतलब तीसरा और पांचवा फलन है। तो देखिए इसको कैसे लिखते हैं क्रमित युग में, जैसे तीसरा फलन था ना, तो तीसरा फलन था, तो देखिए इसको लिखने का स्टाइल है कि एफ बराबर, एफ बराबर क्रमित युग में कैसे लिखते हैं, एफ बराबर देखिए ए का संबंध किससे है, एक से, बी का संबंध एक से ही है, सी का संबंध एक से और डी का संबंध एक है। तो यहाँ इस प्रकार इसको लिखना पड़ेगा कि एफ बराबर ए का संबंध एक से, कामा बी का संबंध किससे, एक से, सी का भी संबंध एक से ही था और डी का संबंध एक से था। इस तरह से क्रमित युग में लिखेंगे अगर फलन होगा तो फलन तो है ही, तो इसको देखिए इस प्रकार कर क्रमित युग में लिखें। पांचवा का लिखेंगे तो पांचवा हो जाएगा एफ बराबर ए का संबंध एक से, बी का संबंध दो से, सी का संबंध तीन से और डी का संबंध चार से। तो हम लिखेंगे ए का संबंध एक से, बी का संबंध दो से और सी का संबंध तीन से और डी का संबंध किससे, चार से। तो देखिए इस प्रकार हम लोग क्रमित युग में लिखेंगे, क्रमित युग में, ठीक है। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, I hope यहाँ तक आपको क्लियर हो गई होंगी चीज़ें, ठीक है। अब मेरे प्यारे विद्यार्थियों, इसमें भी आपका आता है, जैसे हमने उसमें पढ़ा था रिलेशन में, रिलेशन में हमने पढ़ा था निरूपण विधि से कैसे निकालेंगे, रोस्टर रूप में कैसे लिखेंगे, प्रतिबिंब क्या होता है, पूर्व प्रतिबिंब क्या होता है, प्रांत क्या होता है, परिसर क्या होता है, सप्रांत क्या होता है, इसमें भी ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है, क्योंकि ये भी एक प्रकार का संबंध ही है, फंक्शन ही है। तो चलिए एक एग्जाम्पल लेते हैं और जितना चीज़ मैंने बोला है उसको निकाल के दिखाते हैं, इसके बाद एग्जाम्पल की तरफ बढ़ेंगे। चलिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों, एक एग्जाम्पल लूँगा, एक एग्जाम्पल से सभी चीज़ें निकाल के आपको दिखा दूंगा, ठीक है। एक प्यारा सा एग्जाम्पल ले लेते हैं और उसी से सब कुछ निकाल के देखेंगे। तो देखिए यहाँ पे हम लोग बना लेते हैं सेट, ध्यान से समझिएगा, ठीक है। ये आपका ए समुच्चय हो गया, आपका बी समुच्चय हो गया, इन दोनों के बीच हमें एक फलन स्थापित करना है एफ, ठीक है। यहाँ के अवयव मान लेते हैं एक दो तीन चार, और इधर के मान लेते हैं एक दो तीन चार पाँच और छः मान लेते हैं, ठीक है। अब मेरे प्यारे विद्यार्थी देखिए, हम दर्शा देते हैं कि एक का संबंध दो से है और दो का संबंध तीन से है और तीन का संबंध किससे है, चार से है, और चार का संबंध किससे है, पाँच से है, ठीक है। तो ये बताइए फलन है कि नहीं? बिल्कुल फलन है, क्योंकि देखिए एक का संबंध दो से है, दो का संबंध तीन से है, तीन का संबंध चार से है, चार का संबंध पाँच है। मतलब इधर के कोई नहीं छूटना चाहिए, इधर का छूट जाए कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन इधर का नहीं छूटना चाहिए। इसका प्रत्येक अवयव को कोई ना कोई इमेज होना चाहिए। तो देखिए इसका प्रत्येक अवयव को कोई ना कोई इमेज है, मतलब इन दोनों के बीच फलन है। तो अब देखिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों, यहाँ से क्या क्या आपको निकालने की चीज़ें आएंगी और सब कुछ मैं एक, एक ही इसी क्वेश्चन में सबको निकाल के दिखा दूंगा, फिर एग्जाम्पल आप लोग करेंगे, बेहतर ढंग से आपको समझ में आने वाला है। तो पहला निकालेंगे हम लोग रोस्टर रूप में। इसको हम लोग रोस्टर रूप में कैसे लिखेंगे, रोस्टर रूप। तो रोस्टर रूप में लिखने के लिए क्या करना पड़ेगा कि इन दोनों के बीच संबंध एफ है, तो एफ बराबर क्या लिखेंगे हम लोग, सिंपल, एक का संबंध किससे है, दो से, तो हो जाएगा एक का संबंध दो से है। इसी प्रकार दो का संबंध तीन से है तो दो का तीन हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार तीन का संबंध चार से है तो तीन का चार हो जाएगा। फिर चार का संबंध पाँच से है तो चार का पाँच हो जाएगा। बात खत्म। ये तो सिंपल आपका क्या हो गया, रोस्टर रूप में हो गया। सिंपल क्या हो गया, रोस्टर रूप में हो गया। अब मेरे प्यारे विद्यार्थियों, तब ये रोस्टर रूप में हो गया। देखिए ये जो ए के जितने अवयव है ना, इसको आप मान लीजिए एक्स और बी के जितने अवयव हैं इसको मान लीजिए वाई, ठीक है। अब रोस्टर रूप में ये चीज़ें हो गया, एक्स और वाई, एक्स वाई, एक्स वाई के रूप में हमने लिख दिया इसको, ठीक है। दूसरा हमको ज्ञात करना है समुच्चय निर्माण रूप में। ये थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है लेकिन समझ में आ जाएगा। समुच्चय निर्माण रूप में, अब समुच्चय निर्माण रूप में लिखना है मेरे प्यारे विद्यार्थियों, तो समुच्चय निर्माण विधि कैसे लिखते हैं हम लोग, यही तो लिखते हैं कि एफ बराबर एक्स कामा वाई, मतलब इन दोनों के बीच आपका क्रमित युग होना चाहिए, पहले एक्स फिर वाई होना चाहिए, एक्स और वाई। तो एक्स के अवयव यह है, वाई के अवयव यह है। अब एक्स और वाई में क्या संबंध है, देखिए ध्यान से समझिए। एक के बाद दो आ रहा है, दो के बाद तीन आ रहा है, तीन के बाद चार आ रहा है, चार के बाद पाँच। मतलब हमको ये मालूम चल गया कि y बराबर यहाँ तो एक्स प्लस एक आ रहा है, y बराबर एक्स प्लस एक, मतलब कि y का जो मान है वो x से एक अधिक है। देखिए y के वैल्यू अगर दो है तो वो इसका एक से अधिक है कि नहीं, क्योंकि x आपका एक है, एक में एक जोड़ेंगे तब ना दो आएगा। तो y बराबर एक्स प्लस एक है, देखिए दो है तो इसके एक तीन अधिक है, ये तीन है तो देखिए यहाँ चार हो गया है, चार तो यहाँ पाँच, मतलब y की जो वैल्यू होगा वो एक्स प्लस एक है। तो हम लोग लिखेंगे यहाँ पे कि एफ बराबर एक्स वाई, ठीक है, एक्स बराबर क्रमित युग में एक्स वाई है, लेकिन ये एक्स वाई कैसा है, तो एक्स वाई सच that जो वाई है वो कैसा है, एक्स प्लस एक है, जो वाई वो कैसा है, एक्स प्लस एक है, ठीक है। और जो एक्स है वो कहाँ से बिलोंग कर रहा है, तो ए से, मतलब एक्स के जितने भी अवयव हैं सब कहाँ से लिए गए हैं, ए से लिए गए हैं, ठीक है, कामा। उसी प्रकार वाई के जितने भी अवयव हैं कहाँ से लिए गए हैं, बी से लिए गए हैं। बात खत्म। यही आपका समुच्चय निर्माण रूप में हो गया। बस हम देखते हैं कि इन दोनों के बीच क्या संबंध है। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं तो वाई बराबर एक्स प्लस एक था, बस यहाँ पे लिख दिया हमने समुच्चय निर्माण रूप में। तो देखिए कितना ईजी है, समुच्चय निर्माण रूप में भी हो गया। इसके बाद तीसरा आपको ज्ञात करने के लिए बोलेगा प्रांत।
प्रांत, तो प्रांत क्या होता है? प्रांत वो होता है कि ए के सभी अवयव जो काम में आते हैं सभी प्रांत। ए के तो सभी के अवयव सभी काम आएंगे, क्योंकि सबका इमेज बनेगा तभी फलन होगा। तो प्रांत उसे कहते हैं जो कि ए के अवयव सभी काम आते हैं बी में, तो ए के तो सभी अवयव आ रहे हैं काम में ना। तो प्रांत, इसमें प्रांत हमेशा क्या होगा? प्रांत हमेशा समुच्चय ए होगा, क्योंकि पूरा सेट ही ना काम आएगा उसमें। तो प्रांत हमेशा समुच्चय ए ही होगा। समुच्चय ए का मतलब क्या दिया है? एक कामा दो कामा तीन कामा चार, ठीक है। तो यहाँ तक क्लियर हुआ ना आप लोगों को। तो समुच्चय ए ही पूरा इसका प्रांत होगा। तो प्रांत भी निकालना आ गया। चौथा आपसे पूछेगा परिसर, क्या पूछेगा? परिसर, ठीक है। परिसर मतलब समझते हैं क्या होता है? परिसर मतलब होता है कि समुच्चय बी के वो अवयव जो काम में आए हों। तो समुच्चय बी के कौन अवयव काम में आया? एक तो दो आया, एक तो तीन आया, एक तो चार, एक तो पाँच, छः नहीं आया है। मतलब जो काम में आया रहेगा वही उसको परिसर कहते हैं। तो बी के कौन? ए दो तीन चार पाँच, बस इतना ही काम में आया है। तो परिसर में हम लोग लिख देंगे दो कामा तीन कामा चार कामा पाँच, यह काम में आया हो तो परिसर कहलाएगा। इसके बाद मेरे प्यारे विद्यार्थी पूछता है सप्रांत, पांचवा। अब सप्रांत क्या होता है? तो सबको मालूम है कि सप्रांत क्या होता है, मैंने आगे बता दिया था। सप्रांत मतलब कि समुच्चय बी के जितने भी अवयव हैं सब सप्रांत में आएंगे। तो यहाँ पे लिख देंगे समुच्चय बी ही पूरा क्या कहलाएगा? सप्रांत कहलाएगा। समुच्चय बी पूरा, समुच्चय बी ही पूरा सप्रांत कहलाएगा। तो समुच्चय बी में क्या सा अवयव है? एक कामा दो कामा तीन कामा चार कामा पाँच कामा छः, ये आपका क्या कहलाएगा? सप्रांत। अब इतना हो गया। इसके बाद पांचवा निकालना आ गया आपको। फिर छठवां पूछ सकता है प्रतिबिंब, कि प्रतिबिंब बताइए। तो प्रतिबिंब तो बड़ा सिंपल है ना, प्रतिबिंब बहुत ज़्यादा सिंपल। प्रतिबिंब का मतलब कि एक का प्रतिबिंब क्या है? दो, दो का प्रतिबिंब क्या है? तीन, तीन का प्रतिबिंब क्या है? चार, और चार का प्रतिबिंब क्या है? पाँच। और उल्टा ले जाएंगे तो या दो का पूर्व प्रतिबिंब एक, तीन का पूर्व प्रतिबिंब दो, चार का पूर्व प्रतिबिंब तीन और पाँच का पूर्व प्रतिबिंब चार, इस तरह हो जाएगा। इधर से इधर ले जाएंगे तो प्रतिबिंब होता है, और उधर से इधर दिखाएंगे तो पूर्व प्रतिबिंब होता है। तो प्रतिबिंब क्या हो जाएगा हमारा? तो प्रतिबिंब हो जाएगा जैसे एक का प्रतिबिंब, एक का प्रतिबिंब लिखेंगे हम लोग क्या, एक का प्रतिबिंब क्या है वहाँ पे है? दो है। इसी प्रकार दो का प्रतिबिंब क्या हो जाएगा? तीन है। इसी प्रकार तीन का प्रतिबिंब क्या है? चार है। और चार का प्रतिबिंब क्या हो जाएगा? पाँच हो जाएगा, सिंपल। तो ये तो प्रतिबिंब पूछता है, तो प्रतिबिंब आप देख के तुरंत ज्ञात कर लेंगे। प्रतिबिंब के बाद आपका सातवां पूछ लेता है कि पूर्व प्रतिबिंब। तो सिंपल है, पूर्व प्रतिबिंब के लिए उल्टा कर देंगे, बस हमारा पूर्व प्रतिबिंब निकल जाएगा, बात खत्म, कुछ दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। पूर्व प्रतिबिंब मतलब जैसे एक का प्रतिबिंब दो था तो दो का प्रतिबिंब एक होने लगेगा, तो लिखेंगे दो का पूर्व प्रतिबिंब।
दो का पूर्व प्रतिबिंब, दो का पूर्व प्रतिबिंब क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। इसी प्रकार तीन का पूर्व प्रतिबिंब, तीन का पूर्व प्रतिबिंब क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। इसी प्रकार चार का पूर्व प्रतिबिंब, तो चार का पूर्व प्रतिबिंब क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा। सिंपल। और लास्ट बचा पाँच, तो पाँच का पूर्व प्रतिबिंब क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। तो इतना चीज़ आपको क्वेश्चन में पूछेगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों। इसके अलावा इस एक्सरसाइज और उदाहरण में कुछ ज़्यादा है नहीं, बस सात चीज़ अगर आपको निकालने आ गया तो समझिए कि काम आपका बन गया। बस यही सात चीज़ों को निकालना आपको आना चाहिए अच्छे तरीके से, जो कि मैंने बता दिया। अब देखिए चलेंगे उदाहरण की तरफ और सारे उदाहरण देखेंगे, हवा में उड़ेगा, ठीक है। तो चलिए उदाहरण नंबर बढ़ते हैं कि इसके रिलेशन से, इसके रिलेटेड जो भी उदाहरण है सारे उदाहरण करेंगे। चलिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों देखिए उदाहरण आ गया आपके सामने, उदाहरण नंबर दसवां। देखिए इसी के रिलेशन से है इसलिए उदाहरण दसवां निकाला हूँ। उदाहरण दसवां है, कह रहा है कि मान लीजिए कि एन प्राकृतिक संख्याओं का समुच्चय है। मान लीजिए कि जो एन है वो प्राकृतिक संख्याओं का समुच्चय है और एन पर, एन पर का मतलब समझते हैं, इधर भी आपका वास्तविक संख्या होना चाहिए समुच्चय में और इधर दूसरे में भी आपका वास्तविक संख्या ही होना, अरे प्राकृतिक संख्या ही होना चाहिए। मतलब जैसे हम लोग लिखते थे ना, इधर ए इधर बी लिखते थे समुच्चय, तो इधर भी आपका प्राकृतिक संख्या ही होना चाहिए बॉक्स में, इधर भी आपका प्राकृतिक संख्या ही होना चाहिए। उस एन का पर मतलब यही चीज़ होता है। तो मान लीजिए कि एन प्राकृतिक संख्याओं का समुच्चय है और एन पर परिभाषित एक संबंध आर इस प्रकार है कि जो आर होगा वो एक्स वाई में होगा, तो जाहिर सी बात है एक्स वाई में तो होता ही है। जो आर होगा वो एक्स वाई में होगा और वाई बराबर यहाँ पे कंडीशन दिया है दो एक्स, और कहा है कि जो एक्स वाई है वो बिलोंग करेगा कहाँ से, नेचुरल नंबर से, प्राकृतिक संख्या से। तो आर के प्रांत ज्ञात कीजिए, आर के सप्रांत ज्ञात कीजिए तथा आर के परिसर क्या होगा। और यह ज्ञात करने के बाद ये भी बताइए कि क्या वो संबंध होगा या फलन होगा। तो इतना चीज़ें हमको बताना है। तो चलिए आइए हल देखते हैं इसका, तभी समझ में आएगा। तो पहले ग्राफ बना लेते हैं, डायग्राम, ताकि आपको अच्छे तरीके से क्लियर हो पाए। देखिए आगे बोल चुका हमको कि जो आर रिलेशन होगा ना वो एन टू एन होगा। एन टू एन मतलब इधर भी प्राकृतिक संख्या होना चाहिए, उधर इधर भी प्राकृतिक संख्या होना चाहिए। ये आगे से हमको बोल रखा है, तो बोल रखा है मेरे प्यारे विद्यार्थी। तो चलिए ग्राफ बनाते हैं। यहाँ पे डायग्राम बन गया। अब कहा है कि इधर भी आपका एन होना चाहिए और इधर भी एन होना चाहिए और इन दोनों के बीच आर एक संबंध स्थापित करना है, ठीक है। और करा इधर भी मतलब कि नेचुरल नंबर, नेचुरल नंबर क्या होता है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, कितना डॉट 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 बहुत जाएगा, नेचुरल नंबर अनंत तक जाता है। इधर भी नेचुरल नंबर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, कहाँ तक जाएगा, अनंत तक जाएगा, ठीक है। अब मेरे प्यारे विद्यार्थियों संबंध स्थापित करना है। अब बोल चुका है कि आर बराबर यहाँ बोला है आर बराबर एक्स वाई, आर बराबर एक्स वाई मतलब कि इधर के जितने भी समुच्चय हैं उसको एक्स मान लेंगे, इधर भी समुच्चय के जितने अवयव हैं उसको वाई मान लेंगे। तो इधर के सारे अवयव को मैंने एक्स मान लिया और इधर के सारे अवयव को मैंने वाई मान लिया। और कह रहा है कि जो वाई है, वाई क्या है, वाई बराबर दो एक्स है।
बोल रहा है क्या कि y बराबर क्या है, दो एक्स है। मतलब y बराबर दो एक्स का मतलब क्या, अगर x का वैल्यू अगर मैं एक रखूँ तो y का वैल्यू क्या आ जाएगा, तो y बराबर क्या आ जाएगा, दो गुणे एक बराबर दो आ जाएगा। अगर x की वैल्यू मैं दो रखूँ तो y बराबर क्या आ जाएगा, दो गुणे दो बराबर क्या आ जाएगा, चार आ जाएगा। इसी तरह अगर x की वैल्यू में तीन रखूँ तो y बराबर क्या आ जाएगा, दो गुणे तीन बराबर तीन दूनी की छः आ जाएगा। इसी तरह x बराबर में चार रखूँ तो y बराबर क्या आ जाएगा, दो गुणे चार बराबर आठ आ जाएगा। इसी तरह x बराबर अगर पाँच रखूँ तो y बराबर दो गुणे पाँच बराबर दस आ जाएगा। मतलब कि अगर एक है तो एक का दुगना हो जाएगा, दो है तो दो का दुगना चार हो जाएगा, तीन का दुगना छः हो जाएगा, चार का दुगना आठ हो जाएगा, पाँच का दुगना दस हो जाएगा। यह संबंध स्थापित करना है तो कर लेते हैं। एक का संबंध किससे हो जाएगा, दो से, दो का संबंध चार से, तीन का संबंध छः से, चार का संबंध आठ से, पाँच का संबंध इसी तरह दस से हो जाएगा, छः का संबंध इसी तरह बारह से हो जाएगा, सात का संबंध इसी तरह चौदह से हो जाएगा। तो कितना चलेगा भाई, अनंत तक इसी तरह चलता रही रहेगा। मतलब इधर के जितने भी सारे अवयव हैं सबका कोई ना कोई प्रतिबिंब बनता ही रहेगा, क्योंकि इधर भी प्राकृतिक संख्या है, इधर भी प्राकृतिक संख्या है। तो देखिए हमको ज्ञात क्या करना है, हमको ज्ञात करना था प्रांत, प्रांत ज्ञात करना था। प्रांत क्या होगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों, प्रांत मैंने क्या बताया था, प्रांत इधर के सारे सभी के सभी संख्या प्रांत होती है। तो सभी की सभी संख्या मतलब क्या है, एक से लेकर अनंत तक होगी। एक से लेकर अनंत तक मतलब प्राकृतिक संख्या तो है, तो प्रांत यहाँ क्या आ जाएगा, एन आ जाएगा। एन मतलब कि सभी प्राकृतिक संख्या ही क्या कहलाएगा, प्रांत कहलाएगा। तो इसे मैंने एन से नोट कर दिया। प्रांत की बात पूछा था, सप्रांत, सप्रांत पूछा था, सप्रांत। तो सप्रांत भी क्या हो जाएगा इसका, सप्रांत मतलब वही चीज़ है जो, जो बी में जितने अवयव हैं सब आपके सब प्रांत कहलाएंगे। तो बी के बी, बी के बी अवयव तो सभी नेचुरल नंबर ही हैं, तो बी के सभी नेचुरल नंबर ही आपके सब प्रांत कहलाएंगे। तो इसमें भी सब प्रांत में एन ही आने वाला है। परिसर में देख लेते हैं, परिसर, परिसर क्या होता है, परिसर वो होता है कि बी के अवयव जो काम में आए हों, सिर्फ बी के वो अवयव जो काम में आए। तो बी के कौन कौन अवयव काम में आए, एक तो दो, एक तो चार, एक तो छः, एक तो आठ, फिर दस, फिर बारह, इस तरह। मतलब कि परिसर में आपका क्या आ जाएगा, दो चार छः आठ दस डॉट डॉट ए आ जाएगा। और इसका मतलब क्या हो जाएगा, दो चार छः आठ दस का मतलब क्या है, ये आपका समप्राकृत संख्या हो जाएगा। देखिए समप्राकृत संख्या, समप्राकृत संख्या हो जाएगा परिसर में। तो प्रांत आपका पूरा का पूरा ए जो कि नेचुरल नंबर है, सप्रांत पूरा का पूरा बी जो कि नेचुरल नंबर है। परिसर का मतलब सिर्फ समुच्चय इधर का बी का वो है जो काम में आया, तो दो चार छः आठ दस जो कि एक समप्राकृत संख्या है। इतना करने के बाद लास्ट में हमको ये भी बताना था कि क्या यह संबंध या फलन। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों क्या है, तो यह फलन है। यह जो संबंध है ये क्या है, फलन है। इसलिए फलन है क्योंकि आप तो जान ही गए होंगे कि ए के पास जो इधर के जितने भी अवयव हैं सबका कोई ना कोई इधर इमेज बन रहा है, तो आपका क्या हो जाएगा, यह फलन हो जाएगा। तो इसलिए फलन है। हमने प्रांत ज्ञात कर लिया, सप्रांत ज्ञात कर लिया, परिसर ज्ञात कर लिया, और ये भी लास्ट में बता दिया कि यह संबंध जो है फलन है। तो इसलिए कि एग्जाम्पल नंबर जो दसवां है आप लोगों का कंप्लीट होता हुआ और अच्छे तरीके से I hope आपको क्लियर हो गया होगा।
एग्जाम्पल नंबर टेन, ठीक है, एग्जाम्पल नंबर टेन क्लियर हो गया है। तो चलिए एग्जाम्पल नंबर इलेवन की तरफ बढ़ते हैं और उसे हल करते हैं। देखिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों, एग्जाम्पल नंबर इलेवन ईजी है। कह रहा है कि नीचे दिए गए संबंधों में से प्रत्येक का निरीक्षण कीजिए और प्रत्येक दशा में कारण सहित बतलाइए कि क्या यह फलन है अथवा नहीं। यहाँ पे तीन क्वेश्चन दिया हुआ, मतलब तीन स्टेप, तीनों को अलग अलग सॉल्व करके बताना है कि क्या यह फलन है या नहीं है। ठीक है, क्या यह फलन है या नहीं है, तीनों को अलग अलग डायग्राम के द्वारा बनाकर हमें यह बताना पड़ेगा कि फलन है या नहीं। तो चलिए पहला पॉइंट सॉल्व करते हैं। यही तीन चीज़ दिया है, तीनों को हल करना है। तो चलिए हल में पहला करते हैं। देखिए आर बराबर दिया है दो कमा एक, तीन कमा एक, चार कमा एक। तो दो कमा एक का मतलब क्या होता है, एक्स वाई होता है, क्योंकि क्रमित युग में लिखे होते हैं X Y X Y X Y हैं। तो इसके पहले डायग्राम बना लेते हैं ताकि सारी चीज़ें क्लियर हो सकें। तो पहला सॉल्व कर रहे हैं, तो चलिए पहला सॉल्व करके देखते हैं कि यह फलन है या फलन नहीं है। ठीक है, तो चलिए इधर को हम ए मान लेते हैं, इसको बी मान लेते हैं, इनके बीच हमें संबंध स्थापित करना है। तो देखिए इधर क्या होते हैं, ये सब लोग जानते हैं कि इधर एक्स के अवयव होते हैं, इधर वाई के अवयव होते हैं। ठीक है, तो जो आगे होता है वो एक्स का अवयव होता है। तो एक्स में क्या आ जाएगा, दो तीन चार आ जाएगा। तो यहाँ लिखेंगे दो तीन चार आ जाएगा। अब दो का दो तीन चार हो गया, दो तीन चार। अब इधर वाई होते हैं तो वाई के अवयव क्या है, एक एक एक। तो एक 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 का मतलब सिर्फ एक ही एक लिखते हैं, ठीक है, रिपीटेशन नहीं करते हैं, ठीक है, एक ही है। और वही कह रहा है कि दो का संबंध इसमें एक से भी है, देखिए दो का संबंध एक से है, तीन का संबंध एक से है, चार का संबंध एक से, तो दो का संबंध एक से है, तीन का भी संबंध एक से ही है और चार का संबंध भी एक से ही है। तो मेरे प्यारे विद्यार्थी बताइए कि यह फलन है कि नहीं। अब आपको चेक करना है, तो फिगर बन गया तो सब कुछ क्लियर हो ही जाएगा। तो फलन है कि नहीं आप बताइए। तो बिल्कुल फलन है, क्योंकि सबके भाई सबके प्रत्येक अवयव के कोई ना कोई प्रतिबिंब है, मतलब तीन लड़कों की एक माँ नहीं हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है। तो यह फलन है, तो हम लिखेंगे फलन है। क्या लिखेंगे, फलन है, मतलब इन दोनों के बीच एफ संबंध है, ठीक है, फलन है, बात खत्म, सिंपल है, करना ही क्या है, कुछ नहीं। इसी प्रकार चलिए दूसरा पार्ट सॉल्व कर लेते हैं। दूसरा पार्ट के लिए चलिए डायग्राम बनाते हैं। दूसरा पार्ट के लिए डायग्राम देखिए, ये हो गया ए और ये हो गया बी, इन दोनों के बीच आर संबंध करना है। अच्छा आर दिया था ना, तो यहाँ पे आर लिखिएगा क्योंकि संबंध इन दोनों के बीच आर संबंध दिया है तो आर लिख लीजिएगा। तो दूसरा देखिए क्या है, इसमें एक्स क्या होंगे, इसमें वाई क्या होंगे। तो दूसरा आपका क्या है, दो, देखिए आगे जो होगा वही तो एक्स होगा, दो दो तीन चार, तो यहाँ दो दो बार आया तो सिर्फ एक ही बार लेंगे, इसके बाद तीन को लेंगे, इसके बाद इस आगे वाले चार को लेंगे। ये आपके एक्स के अवयव हैं। बी के अवयव क्या हो जाएंगे, तो बी के अवयव दो चार तीन चार, तो दो तो पहले ले लेंगे, तीन भी ले, दो ले लिया, इसके बाद चार ले लेंगे, फिर यहाँ पे भी तीन है तो तीन ले लेंगे, फिर चार आ गया तो चार को नहीं लेंगे क्योंकि एक बार चार मैंने ले लिया है। तो ये क्या हुआ, दो तीन चार हो गया और बी क्या हुआ, दो चार तीन हो गया। अब इन दोनों के बीच संबंध स्थापित करना था, तो यहाँ क्या था, दो दो के साथ संबंध स्थापित कर रहा था। देखिए दो दो के साथ संबंध स्थापित कर रहा है ना, तो दो को दो के साथ संबंध स्थापित कर देंगे, फिर दो चार के साथ, फिर यही दो चार के साथ संबंध स्थापित कर रहा है, फिर यह तीन तीन के साथ, तीन किसके, तीन के साथ कर रहा है, फिर ये चार चार के साथ कर रहा है, यह चार चार के साथ स्थापित कर रहा है। ठीक है, अब मेरे प्यारे बच्चे बताइए क्या फलन है कि नहीं, बताइए फलन है तो आप कहेंगे फलन बिल्कुल नहीं है, क्योंकि एक लड़के की एक लड़के की कभी दो माँ हो सकती है, एक दो और एक चार, बताइए कभी हो सकती है, कभी नहीं। तो हम लोग लिखेंगे कि फलन नहीं है, फलन नहीं है, फलन नहीं है। कारण हम बताना था ना, तो लिखेंगे फलन नहीं है क्योंकि अवयव दो, अवयव दो के दो प्रतिबिंब हैं। अवयव दो के कितने प्रतिबिंब हैं, दो प्रतिबिंब है। देख लीजिए यहाँ दो प्रतिबिंब नहीं, दो का एक दो है, दो का एक चार है, तो फलन नहीं है क्योंकि जो अवयव दो है उसका कितने प्रतिबिंब है, दो प्रतिबिंब, इसलिए आपका फलन नहीं हो सकता है। तो मेरे प्यारे विद्यार्थी, I hope question number इस दूसरा भी आपको क्लियर हो गया होगा कि फलन नहीं है। किस लिए नहीं है आप तो जान ही गए हैं, कभी भी एक लड़के की दो माँ नहीं हो सकती है, ट्रिक होता है। इसके बाद तीसरा पार्ट इसका हल करते हैं, देखते हैं कि फलन होता है कि नहीं। इसके लिए हमें डायग्राम बनाना पड़ेगा। चलिए प्यारा सा एक डायग्राम बनाते हैं और समझते हैं। ये हो गया ए ए बी, इन दोनों के बीच संबंध स्थापित करना है आर। और जैसा कि देख लीजिए इसमें आपके एक्स के अवयव रहेंगे, इसमें आपके वाई के अवयव रहेंगे। और तीसरा कहाँ गया, यहाँ पे तीसरा क्या, आगे वाला एक्स होता है, तो यहाँ पे क्या दिया है, एक दो तीन चार पाँच छः, छः अवयव दिया है एक्स में। लिख लीजिए एक दो तीन चार पाँच छः। और बी में क्या दिया है, पीछे वाला बी होता है तो दो तीन चार पाँच छः सात। पीछे वाले में आपका बी वाला में दिया है दो तीन चार पाँच छः सात। और संबंध स्थापित कैसे किया है, तो एक का संबंध दो के साथ, दो का संबंध तीन के साथ, इस प्रकार एक का संबंध दो के साथ, दो का संबंध तीन के साथ, तीन का संबंध चार के साथ, चार का संबंध पाँच के, पाँच का संबंध छः के साथ, छः का संबंध सात के साथ। अब बताइए फलन है कि नहीं, तो बिल्कुल तो फलन तो बिल्कुल है, क्लियरली तो समझ में आ रहा है भाई। हर एक अवयव का अलग अलग प्रतिबिंब बनना है और पूरे अवयव का भी प्रतिबिंब बनना है, तो, तो सिंपल देखने में ही मालूम चल रहा है। तो इसे लिख देंगे फलन है, फलन है। इस प्रकार मेरे प्यारे विद्यार्थियों ये आपका एग्जाम्पल नंबर इलेवन अच्छे तरीके से क्लियर हो गया है मेरे प्यारे विद्यार्थियों। बताइए कोई दिक्कत है इसमें? कोई दिक्कत नहीं, सिंपल था, हमने एक बार फलन निकालना अच्छे तरीके से जान ही गया करना क्या है। तो आई होप आपको क्वेश्चन नंबर जो एग्जाम्पल नंबर इलेवन क्लियर हो गया होगा। एग्जाम्पल नंबर इलेवन क्लियर हो गया तो चलिए एग्जाम्पल नंबर ट्वेल्व की तरफ बढ़ते हैं, उसे सॉल्व करते हैं। चलिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों देखिए एग्जाम्पल नंबर बारह, एग्जाम्पल नंबर बारह थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा, थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा, इसे समझना पड़ेगा आप लोगों को, ठीक है। देखिए लिखा है कि मान लीजिए कि एन, मान लीजिए कि जो एन है वास्तविक संख्याओं का समुच्चय है, और एफ जो है, जो संबंध दर्शाना है वो एन से लेके एन तक, मतलब इधर भी आपका एन होना चाहिए, उधर भी एन होना चाहिए, ठीक है, एन से लेके एन तक होना चाहिए। और एफ एक्स, एफ एक्स बराबर दिया है आपका दो एक्स प्लस एक द्वारा परिभाषित एक वास्तविक फलन है, ठीक है, वास्तविक फलन है। इस परिभाषा का प्रयोग करके नीचे दी गई सारणी को पूर्ण कीजिए। ये जो आपको सारणी दिखाई दे रहा है, इस सारणी को हमें पूर्ण करना है, ठीक है। अब मेरे प्यारे विद्यार्थियों देखिए, यहाँ पे बताया है कि एन जो है वास्तविक संख्या है और वास्तविक संख्या से वास्तविक संख्या में रिलेशन हमको स्थापित करना है और एफ एक्स बराबर दो एक्स प्लस एक दे दिया है। अब मेरे प्यारे विद्यार्थी जो बताने वाला हूँ ध्यान से आप लोग समझिएगा, ठीक है, तभी आपको क्लियर होगा। यहाँ पे देखिए हल में हमको बता रखा है कि जो एफ एक्स है वो आपका क्या है, दो एक्स प्लस एक है। एक बार ध्यान समझिए तभी क्लियर होगा। मेरे प्यारे विद्यार्थी जो एफ एक्स है ना, एफ एक्स को वाई कहते हैं, वाई ही हमारा क्या कहलाता है, एफ एक्स कहलाता है, वाई ही हमारा एफ एक्स कहलाता है। ये बात आप अपने दिमाग में रख लीजिए कि वाई को ही हम क्या कहते हैं, एफ एक्स कहते हैं। कैसे एफ एक्स कहते हैं वाई को, तो आप समझिए यहाँ पे ध्यान से। जैसे यहाँ पे दो में समुच्चय ले लिया, इधर भी आपका एन है, इधर भी आपका एन है, ठीक है, नेचुरल नंबर एक दो तीन ले लिया। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों देखिए यहाँ पे इसको मिलाना है, तो ये का संबंध जब इससे दर्शाते हैं ना तो इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब यही होता है एफ एन होता है। इसका मतलब क्या होता है, एफ एन, मतलब इधर आपका एक्स होता है, इधर आपका वाई होता है, जानते हैं आप लोग। तो एक का संबंध जब इस बिंदु से दर्शाते हैं कोई एक अवयव से तो आपका एफ एन ही होता है। इसको तब इसे दर्शाते हैं तो आपका एफ टू ही होता है, इसको इससे दर्शाते हैं तो आपका एफ थ्री होता है। मतलब कहीं ना कहीं जो एफ वन होता है, एफ टू, एफ थ्री, वो वाई ही होता है, ठीक है, वाई को ही हम लिखते हैं। तो कभी भी आपका एफ एक्स आ जाए ना, आप इसको समझ लीजिएगा कि ये वाई ही है, ठीक है। यह बात अपने जहन में बैठा लीजिएगा कि वाई को ही हम क्या कहते हैं, एफ एक्स कहते हैं। क्लियर हो गया, एफ एक्स को ही क्या कहते हैं हम, वाई कहते हैं। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों आपको क्लियर हो जाना चाहिए ये बात, ये पॉइंट जो बताया हूँ एकदम अच्छे तरीके से आपको क्लियर हो जाना चाहिए, ठीक है। चलिए ये सभी के सभी जो एफ वन है ये भी वाई ही है, एफ टू जो है ये भी वाई ही है, एफ थ्री जो है ये भी वाई ही है, ठीक है। इसी प्रकार देखिए अब करना हमको कुछ नहीं, तब हमको ये मालूम चल गया कि एफ एक्स को ही हम क्या कहते हैं, वाई कहते हैं, तो क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे, यहाँ पे आपको क्लियर हो जाएगा, सबका अलग अलग वैल्यू रखेंगे तो खुद ही मालूम चल जाएगा। यहाँ पे एक्स की वैल्यू अगर एक रख दूँ, एक्स की वैल्यू एक, तो आराम से यहाँ से वैल्यू निकल जाएगा वाई का, तो हो जाएगा दो गुणे एक प्लस एक, तो दो गुणे एक कितना हो जाएगा तीन, ठीक है। तो एफ एन बराबर क्या आ गया, मतलब एफ वन बराबर तीन आ गया, तो एफ वन की जगह पे हम क्या भर देंगे, तीन भर देंगे, सिंपल। इसी तरह आपको अगर एफ की जगह मैं टू रख दूँ, एफ टू, तो एफ टू का वैल्यू क्या हो जाएगा, दो गुणे एक्स की जगह क्या रख देंगे, दो प्लस एक, तो हो जाएगा दो दूनी के चार प्लस एक मतलब पाँच, ठीक है, क्या हो जाएगा पाँच, मतलब एफ टू के खाने में हम क्या भरेंगे, पाँच भरेंगे, तो एफ टू बराबर क्या हो जाएगा पाँच। इसी प्रकार तो करना है, एफ, एफ की जगह अगर थ्री में रख दूँ तो क्या हो जाएगा, दो गुणे तीन प्लस एक हो जाएगा, तीन दूनी के छः प्लस एक मतलब क्या सात, मतलब एफ थ्री आपका क्या कहलाएगा सात, क्योंकि एफ थ्री को ही हम क्या कहते हैं वाई कहते हैं, जैसे यहाँ पे संबंध स्थापित किए तो एफ थ्री बराबर वाई, तो एफ थ्री बराबर वाई का वैल्यू क्या हो जाएगा सात, तो यहाँ सात भर देंगे, क्लियर। इसी तरह यहाँ पे देखिए एफ फोर ले लेते हैं, ठीक है, एफ फोर ले लेंगे तो क्या हो जाएगा, दो गुणे चार प्लस एक हो जाएगा, तो चार दूनी के आठ प्लस एक बराबर क्या हो जाएगा नौ, ठीक है। तो एफ फोर में क्या भरा जाएगा, यहाँ पे नौ भरा जाएगा, एफ फोर में मैंने नौ भर दिया। इसी तरह हम लेंगे एफ फाइव, एफ फाइव ले लेंगे तो क्या हो जाएगा, दो गुणे पाँच प्लस एक हो जाएगा, पाँच दूनी के दस प्लस एक कितना हो जाएगा ग्यारह हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोग एफ फाइव की जगह क्या भरेंगे, एफ फाइव, एफ फाइव की जगह क्या भरेंगे, सॉरी एफ फोर की जगह यहाँ पे नौ होगा, एफ फोर की जगह में नौ भर दिया और इसका वैल्यू ग्यारह आया है तो यहाँ पे ग्यारह भर देंगे। इसी प्रकार एफ सिक्स, तो एफ सिक्स ले लेंगे तो आपका हो जाएगा दो गुणे छः प्लस एक, मतलब छः दूनी के बारह और एक कितना हो जाएगा तेरह, तो हम लोग एफ सिक्स की जगह क्या भरेंगे तेरह, तो एफ सिक्स की जगह क्या हो जाएगा तेरह हो जाएगा। इसी तरह एफ सेवन ले लेंगे तो एफ सेवन बराबर क्या हो जाएगा दो गुणे सात प्लस एक, मतलब कितना हो जाएगा सात दूनी के चौदह प्लस एक कितना हो जाएगा पंद्रह, तो एफ सेवन की जगह क्या हो जाएगा पंद्रह, बात खत्म। तो बस आपको ये चीज़ समझना था कि जो एफ एक्स वैल्यू दिया है वो एफ एक्स को वाई कहते हैं, ठीक है, जो कि हम एक्स, एक्स का वैल्यू एक रखे हैं तो आपका वाई का वैल्यू निकलता गया है, हम लोग यहाँ पे भरते गए हैं। तो सिंपल इस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं। आई होप ये क्लियर हो गया होगा। तो मेरे प्यारे विद्यार्थी इस वीडियो में यहाँ तक मैंने सारी चीज़ें क्लियर कर दिया। आई होप आपको क्वेश्चंस क्लियर हो गए होंगे मेरे प्यारे विद्यार्थी। यहाँ तक मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में अगले स्लाइड लेकर, ठीक है। अगर वीडियो आपको पसंद आए हो तो लाइक कीजिए, चैनल पे अगर आप नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। इसके पहले के जितने लेक्चर मैंने पढ़ाया है सब जाके आप देख लीजिए, नोट्स वगैरह तैयार करते रहिए ताकि आपको नोट्स अच्छा बन पाए और आप अच्छे तरीके से प्रिपेयरिंग कर पाएँ।